हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर दोस्तो आप लोग यहाँ पर Snapchat के application में किसी का ID यहाँ पर आप लोग सर्च करते हैं बट दोस्तो यहाँ पर problem क्या आता है आप जिसका भी ID सर्च कर रहे हैं उसका ID जो है वो आपको दिखाई नहीं देता है तो इस problem को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक कर सकते हैं और यह problem दोस्तो आप लोगों को क्यों आ रहा है तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो वीडियो को यह start करते हैं मैं आप सभी को बताता हूँ कि यह problem आपको यहाँ पर क्यों आता है तो दोस्तो यह problem रहता है वो basically आपको ज्यादत तर जो है अगर आप यहाँ पर तो दोस्तो यहाँ पर होता क्या है कि न आप जिसका ID सर्च करते हैं अगर आप जो है कुछ गलत नेम लिख के सर्च करते हैं तो आपको जो है यह प्रॉब्लम आ सकता है तो दोस्तो जब भी आप लोग यहाँ पर किसी का ID सर्च कर रहे हैं तो उसको अच्छे तरीके से देख सबसे पहले मैं कुछ region बता देता हूँ कि जो ID जो है search में नहीं दिखता है तो इसका सबसे पहले मैं आपको region बताता हूँ तो यहाँ पर दोस्तो होता क्या है कि अगर आप जिसका ID search कर रहे हैं उसने दोस्तो आपको यहाँ पर block कर दिया होगा तो यहाँ पे आप उस ID को सर्च करेंगे तो वो बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा दोस्तो यह हो गया आपका पहला condition और दूसरा condition यह भी हो सकता है कि दोस्तो जिसका ID आप यहाँ पे सर्च कर रहे हैं उसने अपने ID को ही जो है कुछ time के लिए deactivate कर रखा होगा तो भी आपको जो है उसका ID यहाँ पर सर्च लिष्ट में जो है सो नहीं करेगा क्योंकि दोस्तो उसने अपना जो ID है वो कुछ time के लिए deactivate कर दिया है तो जब तक वो activate नहीं होगा तब तक आपको उसका ID जो है सो नहीं करेगा और कभी कभी क्या होता है कि आप जिसका ID सर्च करते हैं तो हो सकता है कि उसने अपना username ही चेंज कर दिया हो तो तब भी आपको जो है problem आ सकता है या तो फिर दोस्तों कभी कभी जो है technical issue के कारेंड भी आपको जो है problem देखने को मिलता है तो इस बात का आप यहाँ पर जरूर ध्यान रखना है आपको जो है technical issue अगर आपके phone में आता है तो वैसे तो यह कुछ time बाद अपने आप ही solve हो जाता है बट यहाँ पर मैं आपको कुछ condition बताएं